कि नमस्कार आदब दोस्तों मैं लालों मशेक पॉब्लिक न्यू चैनल से दोस्तों जो फुल्वामा में आतकमधी हमला हुआ था कि आपको कुछ हमारे जो हिंदुस्तान के राजनिता है मैं उनको कुछ आपको दिखाना चाहता हूं कि आप देखे जिसे बिजेपी के एक साक्सी महाराज है तो हमारे एक जवान की जो है हम आपको अगर ना पता है कि इस ट्रक के अंदर की मतलब एक जवान की हमारी सहीद की हमारी बॉडी है उसके अंदर तो यह मतलब शायद किसी को भी पता ना चले इस तरीके से इन्होंने रेली निकाला है जैसे कि कोई चुनावी रेली है और अपने चुनाव का परचार कर रही है कि से लोग चल रहे हैं और अन्दर खड़े एक तहसे अंदीर न millennials और इस तरीके से घंदीराज नीतिक यह ळी Los jalon करिये अपने बीवी को यतिम करके कोई अपनी दुनिया से चला गया और आप उसके ओपर फिर भी राजनिती कर रहे हो और आजिए जो कुछ सचाई है सरकार के उन्होंने कुछ बावर मिज्णा ने बयान किया वो भी देखिये गुणा में हमारे कम से कम 42 नौज़मानों को मारा और वो नौज़मान कह रहे थे कि हमें एर लिफ्टिंग करवाया जाए एरोपलें से यहां से वहां भेच दिया जाए मगर उनकी बात को नहीं माना कुछ लाख रुपए की बात थी नहीं माना सरकार ने क्यों नहीं माना क्योंकि सरकार के पास आठ दिन पहले ख़बर थी कि इन लोगों को मारा जाने वाला पहले से जानकारी थी 12 सरकार के पास आई बी का रिपोर्ट था और सरकार को मालुम था इन लोगों को मारा जाने वाला है तो सरकार ने सोचा कैबिनेट कमीटी ऑन सेकुरिटी मिटिंग हुई उनको मालू हो गया कि ऐसा होने वाला है सरकार ने होने दिया इसलिए होने दिया अगर ये मर जाते है तो हम लोगों को पाकिस्तान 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 मुर्दाबाद पाकिस्तान मुर्दाबाद, पाकिस्तान मुर्दाबाद कहने का मौका मिलेगा, और क्योंकि हमारे पास, नरंग्रमोदी के पास, लोगों के सवालों के कोई जबाब है नहीं, तो सारा मामला पाकिस्तान के दरब लेगे जाया जाये, ये सारा शर्यंत्र इन लोगों ने किया, ये शर्यंत्र सबजने की दुरूरत है उसमें मरने वाले शरूल कास के लोग हैं शरूल टाइब के लोग हैं बैकवर क्लासेश के लोग हैं समझ लो एक राजभर भी है हमारे लोग इसलिए साथ यो ये लोगों ने हमारे लोगों को मारा पाकिस्तान तो दूसरा देश है दूसरे देश से हमारे देश में R.D.X का माटिरियल कैसे आया गाली कैसे आई रोखने का काम क्यों नहीं किया पुलिस तुमारे पास मिल्टी तुमारे पास सेकुरूटी तुमारे पास C.I.D. तुमारे पास C.B.I. तुमारे पास I.B. तुमारे पास क्यों नहीं रोखा तुमको हर दिन पहले मालूं क्यों नहीं रोखा इसका मतलब है पाकिस्तान ने बया लिस लोगों को नहीं मारा तुम नहीं मारा तुम पाकिस्तान का नाम ले रहा है तुमको मालुम था, बचाने का काम तुमको करना था, तुमने बचाने के बजाए उनको मरवाया, और नाम पाकिस्तान का ले रहे हूँ, तुम ही जिमेदार हो, इसलिए सात्यों, ये शर्यंत्र जो EVM मशिन के साथ हो रहा है, और वो मामला हमने 26 तारीक को जेल भरो में उठा काया हुआ है, इसको डाइवर्ट करने के लिए, और EVM मशिन का जो शर्यंत्र भारत पर ठोपा गया है, उसके डाइवर्शन करने के लिए, दिशा बदलने के लिए सारा शर्यंत्र हो रहा है, इसे समझने की साथियों जरूरत है, और कुछ सच्चा है, हमारे राज ठाकरे सब्हार ने बयां किया है, वह भी हम आपको दिखाना चाहते हैं, आप देखके खुद फैसला करिए, कि राजनीतिक हिंदुस्तान के इस वक्तर जो राजनीतिक किया जा रहा है, यह राजनीतिक कितुना अच्छा है और कितना घलत है, यह फैसला आप जनता को करना है, कही कोण डवल का देवल है अजित डवल या एका मांणसाची जर कसुन सवकशी जाली न तर सग्ड़य गोष्टी भाहर पड़ती यह नेमका काय प्रकरण होता है काय प्रकरण घड़ले जे बिचारे आमचे जे जवान गेले मिया जवान अना शहीद जाले मैं ते गेले बिचारे पटे नुस्तेज गेले नैत त्या राजय की बली ठरले आज तुमारा सागोंडे ओतो निवट डुकेचा तोंड़ा वरती की वाट निवट डुकेचा मध्यात आशीज कुच्चि तरी एक घटना घड़वली जाईल मोठी घटना घडवली जाईल आणि तुमच्या सगल्यांच लक्ष हे फक्त त्या गोटिंकडे वडवला जाईल तुम्ही इतर बाकी चा जाक आई भरट्टा चाला चा या गेला 4-4 वर्षात ले गोश्टिये थिया सगल्या विशुरून जाल अड़ी आश्या प्रकार्ची कोंटी गोश्ट घडवु शक्तात पाकिस्तान चा पाणी तोड़ना तुम्ही नळातन देशात के पाकिस्तान चा पाणी तोड़ना अडवा बंधारा मणूं अमिच्छा ला बसोड़नार होते का अड़ेल पाणी ओप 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 तुम्हाला काईतेया काईतरी खोट्या बात मिआ सांते था अता नविन बात मिशुरू केली देशातली विमाना हाईज्याक करनेचा प्रेत्न अड़ेल विस्राव तुम्हाल नोडबंदी मदे धाने लागेर वेवार विस्रावा तुम्हाल इतर जेवड़े सग्णे विश्रावा बीते हैं सब्सक्रावेल दीवड़ू की जाला काड़नार है आस तो कई दिवस नहीं पर तुभी है वोश्टी नीट लक्षेट है वाकि है काई सालत आई एक हम आपको एक हकीका दिखाते है जो हमारे पीम साहब है जो इस देश के पीम है हमारे इंदुर्ष्तान की आनबान सान है जो वो अभी तक जूटे जितने भी जूटे वादे कर करके अब थक गये हैं और उनके पास अब कोई राजनीतिक यह पार्ट नहीं बचा है कि कोई नया मुद्दा खेला जाए तो आईए हम उनका एक हकीकत दिखाते हैं आप खुद पैसला करें कि कौन सा देश का पीम एक धरम के नाम पर या पूजा पाहर के नाम पर लोगों का पायर्द होता है मैं लादमा मश्यक फिर एक नई यूज के साथ आजिन होगा जब तक के लिए नमस्कार झाल